हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? आप सबका फिर से एक बार हमारे इस socialclasses9to12 की दुनिया में स्वागत है। मैं आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे हैं। जैसे कि आपको पता है, हम अभी हमारे इस चैनल पर आपको class 12 Geography का चैप्टर Population करवा रहे हैं। Population चैप्टर का हमने basic introduction and all part 1, part 2, part 3, that means इस चैप्टर का जो distribution of the population and, uh, उसका मैप, और उसके बाद हम कह सकते हैं इस चैप्टर का जो density of the population जो टॉपिक है, और उसके बाद हमारा जो, अ, population growth वाला टॉपिक है, और हम कह सकते हैं growth of the population जो ये टॉपिक है, इस टॉपिक को हमारे इस चैनल पे आपको कंप्लीट किया, कराया, कराया गया है। कुछ दिन पहले, कल एक करवाया गया, परस-, परसों एक करवाया गया, ऐसे हर रोज़ हम एक वीडियो लाते हैं आपके लिए। सो, इन वीडियोस का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड class 12 Geography का पूरा बुक का फुल फ्री playlist इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। सो, हमारे चैनल को जल्द से जल्द subscribe कर लीजिए। ऑल क्लास 9, 10, 11, 12 के बच्चे हमारे इस चैनल पर आपको सब क्लास 9, 10, 11, 12 का फुल कंटेंट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। board exam का preparation, question paper, practice paper, most important question, सब कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। सो, चलिए शुरू करते हैं। आज हम हमारे इस वीडियो में, इस वीडियो में आज हम पढ़ेंगे उसके बाद का जो टॉपिक है, दैट मीन्स यहाँ तक तो हमने चलो कंप्लीट कर लिया। ओके, ये जो हमने कंप्लीट किया, आज हम पढ़ेंगे regional variation in population growth. हमारा जो population growth है, हमने population growth लास्ट डे पढ़ा था कि हमारा जो population है, population दो पीरियड ऑफ टाइम, जैसे कि 2000 से लेकर 2011 तक कितना population growth हुआ। ओके, वो जो population है वो हम पूरा, अ, जो एक टाइम के एक time of period of time में कितना population growth है उसको कहते हैं population growth. ओके, सो ऐसे रीजनल वेरिएशन डिफरेंट जगह पे डिफरेंट population growth है। ऐसे जैसे कि उत्तर प्रदेश का population growth एक तरह का है, अरुणाचल का एक तरह का है, केरला का population growth एक तरह का है। तीनों स्टेट में ऐसा नहीं कि उत्तर प्रदेश में भी हज़ार population बढ़ रहा है 10 साल में, और, उम, मध्य प्रदेश में भी ऐसा ही हो रहा है, केरला में भी ऐसा ही हो रहा है, पंजाब में भी ऐसा ही हो रहा है, ऐसा नहीं है। ओके, सो तो population growth rates during 1991 to two thousand, 2001 Indian state on the union territory show very obvious pattern. That means 1991 से 2001 तक हर तरफ हम कह सकते हैं एक ही था, बट उससे पहले एक नहीं था। ओके, उससे पहले कुछ डिफरेंट था, बट उसके बाद डिफरेंट था। चलो इसको डिस्कस करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं आपका state like Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Orissa, Puducherry, Goa has the low growth rate. That means हमने जो यहाँ पे स्टेट के नाम लिया वहाँ पे जो growth रेट है वो बहुत मिनिमल है, बहुत कम है, बहुत लो है। ओके, देखिए Kerala registered the lowest growth rate. Kerala में सबसे ज़्यादा growth रेट कम है, वो कितना है 9.4%, सबसे ज़्यादा कम है in the country as a whole. हम पूरा देश में, पूरा इंडिया का बात कर ले, सो केरला में सबसे ज़्यादा लो, सबसे ज़्यादा लोएस्ट growth rate है। ओके, मतलब सबसे लोएस्ट growth rate है। Okay, a continuous belt of the state from the west to east in the north west, south and the south central parts of the country has relatively high growth rate. Okay, जो यहाँ पे ये जगह है इस पे हाई growth रेट है। जैसे कि it is the belt comprising Gujarat, Maharashtra, Rajasthan, Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, Uttarakhand, Madhya Pradesh, Sikkim, Assam, West Bengal, Bihar, Chhattisgarh, Jharkhand and the rate and the average twenty to twenty five remain. Okay, so ये जो स्टेट है यहाँ पे क्या है, twenty to twenty five percent growth rate है, हम कह सकते हैं ज़्यादा और average. Okay, twenty to twenty five percent growth rate है। ओके, ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब आप समझिए, आप समझिए एक हंड्रेड पीपल है एक जगह पे, जगह का population है total hundred. So after one year two year जो है जितना भी ईयर पर परसेंट जितना भी ईयर हम एनुअल ले ले तो एनुअल हंड्रेड ट्वेंटी फाइव हो जाता है। कितना हो जाता है, hundred twenty five, that means twenty five percent का वहाँ पर growth है, twenty to twenty five percent. Okay, so देखिए during two thousand one to two thousand eleven the growth rate almost all the state in the unit register the lower. So देखिए 2001 से लेकर 2011 तक जो population का growth रेट था वो बहुत गिर गया, वो बहुत गिरा नहीं, मतलब ज़्यादा गिरा नहीं, मतलब हम कह सकते हैं थोड़ा लोएस्ट था। ओके, पहले की तुलना में, पहले के मुकाबले यहाँ बहुत लोएस्ट था। ओके, जैसे कि Uttar Pradesh, Maharashtra, Bihar, West Bengal, Andhra Pradesh, Madhya Pradesh, okay, has fallen the during two thousand two one to two, two thousand one to eleven has compare to nine. So nineteen ninety one के मुकाबले 2001 से 2011 तक जो population growth है वो बहुत गिर गया, बहुत आ, कम गया। ओके, बहुत रिड्यूस हुआ। ओके, जैसे कि कह सकते हैं आंध्र प्रदेश का population जो लो हुआ वो 3.5% के रेट से लो हुआ, और क्या महाराष्ट्र का 6.7% के रेट से लो हुआ, तमिलनाडु का 3.9%, ओके, पुडुचेरी का 7.1%, दैट मीन्स पहले 7.1% ज़्यादा था, अभी 7.1% कम हो रहा है। सो, ये था ऑल अबाउट population growth का जो रीजनल वेरिएशन है जहाँ पे था पूरा, ये हमने यहाँ पे पूरा इसका डिस्कस किया। उसके बाद देखिए an important aspects of the population growth in India, growth and the adolescence. Okay, देखिए एडोलेंस जो हमारा आपने बायोलॉजी में पढ़ा होगा छोटे क्लासेस में, हमारा जो अप्रोक्सीमेटली हम कह सकते हैं 10 साल के एज से 19 साल का जो एज है, ओके, सो 10 के एज से 10 से लेकर 19 तक जो है उसको हम एडोलेंस पीरियड कहते हैं। वहाँ पे हमको समझ आता है, हमारा growth होता है, हमारा हार्मोनल चेंज होता है, वो हम एडोलेसेंस पीरियड कहते हैं। तो एडोलेसेंस पीरियड में बहुत चेंज होते हैं। देखिए इंडिया में अभी 20.9% जो population है एज पर 2011 डाटा वो एडोलेसेंस पीरियड में दिस 10 टू 19 ईयर्स उनका एज था। तो अभी तो वो लोग 10 टू 19 ईयर्स नहीं है, अभी तो वो 10 साल, ये तो 10-11 साल पहले की बात है। ओके, 2011 दैट मीन्स अभी 2023 मतलब 12 साल पहले का बात है। जो बच्चा तब 10 साल का था अब तो वो 22 का हो गया, तो वो तो अपना एडोलेंस खो चुका है। ओके, सो हम डाटा को अपडेट करेंगे, यहाँ बुक में तो अपडेटेड नहीं है तो हम अपडेटेड समझेंगे। सो बुक में जितना है उतना ही लिखो। सो 20.9% लिखो एज पर रेट।
ओके सो उसका 52.7 percent of the female adolescent, उसमें से उसमें जो 20 परसेंट था उसमें से 52 परसेंट जो फीमेल था और 47 परसेंट वो सॉरी 52 परसेंट आपका जो मेल था और 47 परसेंट आपका फीमेल था। इतना clear? So 52.7 percent male and 47.3 percent आपका क्या था, फीमेल था। ओके सो इतना तक एकदम क्लियर। सो यहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे जो उनका जो एडोलेसेंस पीरियड में इलिटरेसी होता है, वहाँ पे अच्छे तरह से शिक्षा ना मिलने की वजह से क्या होता है, वहाँ पे शिक्षा ना मिलने की वजह से female illiteracy, school drop outs, okay, ऐसा कुछ प्रॉब्लम होता है, जैसे कि स्मॉल एज में मैरिज हो जाता है, इसकी वजह से क्या होता है, एच आई वी एड्स जैसे ऐसे फिजिकल प्रॉब्लम्स हो जाता है, मेंटल डिसेबिलिटी, अल्कोहलिज्म। देखिए अगर आप अपने बच्चों को अच्छे वक्त पे, मतलब सही वक्त है जो 10 साल से 19 साल की उम्र में आप अपने बच्चों को सही शिक्षा नहीं देते, सही सही और गलत का समझ नहीं देते, तो आपके बच्चे क्या होते हैं, आपके बच्चे बिगड़ जाते हैं, आपके बच्चे बुरे रास्ते में चले जाते हैं और ख़राब काम करने लगते हैं, अल्कोहलिज्म करने लगते हैं, आपका जो ऐसे जो बुरे बुरे चीज़ है उसके एड्स और एच आई वी जैसे बीमारी आपको बच्चे को लग जाता है, ओके, और ख़राब काम करने लगते हैं। सो हमको पहले से ध्यान रखना पड़ेगा कि क्या क्या प्रॉब्लम है, गवर्नमेंट को ऐसा स्टेप लेना पड़ेगा कि इसके लिए ऐसा ना हो। ओके सो हम चाइल्ड मैरिज देखते हैं, इंडिया में अभी भी बहुत जगह पे 16 साल, 17 साल, 18 साल के एज में चाइल्ड मैरिज होते हैं। सो इसको भी हमको रोकने के लिए वेरियस स्टेप्स लेना पड़ेगा। Okay so in this view of case government of India has undertaken the certain, so इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ पॉलिसी किया, जैसे कि नेशनल यूथ पॉलिसी। ओके, उसके बाद कह सकते हैं वन एक एग्जाम्पल। ओके, ऐसा हमारे गवर्नमेंट जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट, दिल्ली वाला जो गवर्नमेंट बैठता है ना हमारा मोदी सरकार, सो मोदी सरकार ने क्या किया, और उसके पहले भी मोदी सरकार के पहले भी मनमोहन सरकार थे, अटल बिहारी वाजपेयी सरकार थे, उसके पहले भी बहुत सरकार आए और बहुत सरकार गए। ओके सो ऐसे हमारे गवर्नमेंट जो है, हमारे गवर्नमेंट ने क्या किया, हमारे गवर्नमेंट ने ऐसे बहुत सारे स्टेप्स लाए जिसकी वजह से बच्चों में शिक्षा दी जाए, बच्चों में जनरल नॉलेज का जो एबिलिटी हो उनमें समझाया जाए। ऐसे कि वो, वो हमारे पहला था नेशनल यूथ पॉलिसी 2014, 2014 में आया नेशनल यूथ पॉलिसी। उसमें क्या, उसमें बच्चों को शिक्षा देने का जो मेन था to empower the youth and the countries to achieve the full potential. Okay, जो उस, उस पॉलिसी में बोला था कि हमारे पास जो यूथ है, हमारे पास जो लड़के हैं, लड़कियां हैं, जो बच्चे हैं अभी 10 साल से 19-20 साल के, फिफ्टीन टू ट्वेंटी नाइन जिनके ईयर है, उनमें बहुत पोटेंशियल है, वो जो चाहे वो कर सकते हैं। वो नेशनल यूथ पॉलिसी की मदद से गवर्नमेंट उनको हेल्प करेंगे उनके ड्रीम्स को अचीव करने के लिए और देश को आगे ले जाने के लिए। हमारा जो ड्रीम है ना, हमारा हमेशा जो मुद्दा हमारा जो रहा है वो हमारे देश को आगे ले जाना है, हमारे देश को सर्वश्रेष्ठ बनाना है। ओके सो उसके बाद जो government of India also formulated the national policy for the skill development. So skill development हमारा जो स्किल्स है, जैसे कि आप कंप्यूटर स्किल कह लेते हैं, management skill, speaking English skill, ऐसे बहुत सारे स्किल्स है। तो 2015 में ऐसे गवर्नमेंट ने वो लॉन्च किया था। ओके सो ऐसे करके बहुत सारे स्टेप्स जो एडोलेसेंस पीरियड के लिए गवर्नमेंट लॉन्च करती है, जिसकी वजह से हम अपना टाइम अच्छे से दे सकते हैं और जिसकी वजह से Population Growth को आपको मेंटेन कर सकते हैं, ऐसे बहुत सारे डेवलपमेंट कर सकते हैं। सो इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है आप हमें ज़रूर बोलिए। तब तक के लिए very good bye, thank you, thank you very much. Next video में हम Population composition के बारे में डिस्कस करेंगे। Good bye.